बच्चों, ये जो आप अजीबो-गरीब चीज़ देख रहे हैं, ये है क्या? आप पहचान रहे हैं? ये है लीची के छिलके। जिस लीची के फल को हम बड़े चाव से खाते हैं और उसके छिलके छील छील कर डस्टबिन में फेंकते हैं। तो लीची खाइए, जाने वाली है, बहुत ही अच्छा फल होता है। अगर आप खा रहे हैं और उसे एंजॉय कर रहे हैं, उसके छिलके आप डस्टबिन में फेंक रहे हैं, तो ये वीडियो देखने के बाद अब कभी आप छिलकों को डस्टबिन में नहीं फेंकेंगे। तो चलिए देखते हैं इनके क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो लीची अगर आपके घर में भी आ रही है तो फटाफट से देर मत कीजिए, क्योंकि ये लीची बहुत जल्दी चली जाएगी। इसके छिलकों को स्टोर करिए और सुखा दीजिए। लीची का अगर पाउडर बनाकर अगर आप सुखाकर सेवन करते हैं सुबह खाली पेट गुनगुने पानी से, तो यकीन मानिए किडनी से लेकर हार्ट पेशेंट के लिए फ़ायदेमंद है। लीची गर्भवती महिलाओं को भी ज़रूर खानी चाहिए, जिससे उनकी बॉडी हाइड्रेट रहती है और बच्चे की शारीरिक विकास के लिए भी लीची बहुत ज़्यादा मदद करती है। लीची खाने से रक्त प्रवाह बेहतर होता है। लीची से बहुत ही ज़्यादा स्फूर्ति आती है, मतलब आप तरोताज़ा हो जाते हो। लीची में copper, zinc, magnesium, manganese, folate, vitamin C भरपूर मात्रा में होता है। तो यहाँ देखिए लीची के छिलके हैं जो कि मैंने सुखा के रखे हैं, और यहाँ पर देखिए जो मैंने लीची के छिलके हैं जिसे अभी छील रही हूँ, ये गीले हैं। अब लीची के जो छिलके हैं मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया है और उसमें दो चम्मच मैंने चावल का आटा यूज़ किया है। अगर हम अकेले से लीची के छिलके को पीसेंगे तो हो सकता है वो अच्छे से पीसेगा नहीं। अगर हम पाउडर डालेंगे इसमें चावल का तो अच्छे से पाउडर बन जाएगा। इसे मैं निकाल के आपको दिखा रही हूँ, इतना बढ़िया ये स्क्रबर तैयार हो गया है। ये हल्का पिंक कलर का है और इसे बनाकर आप एक एयर टाइट जार में आप रख सकते हैं। तो ये मत समझिए कि इसके ऊपर जो दाने हैं इसकी वजह से ये स्क्रबर काम करेगा, नहीं, इसके अंदर जो प्रॉपर्टीज़ है ना इसकी वजह से ये काम करेगा। अक्सर हम संतरे के जो छिलके सुखा कर रखते हैं उसी को यूज़ करते आए। इस बार आप लीची के छिलकों को यूज़ करके देखिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। इसे मैं हाथों से जब दिखा रही हूँ, ये देखिए हल्का हल्का अंदर इसके अंदर दाना है। दाना होने की वजह से ये स्क्रबर बहुत अच्छे से काम करेगा। चलिए इसे कैसे यूज़ करते हैं वो मैं बता रही हूँ। थोड़ा सा मैंने एक चम्मच के आसपास ये लीची का पाउडर ले लिया और इसमें चावल का आटा भी है। अब इसमें और क्या मिलाएंगे, मैंने इसमें डाला है बहुत थोड़ा सा एलोवेरा जेल, वन फोर्थ टीस्पून के आसपास। इसमें मैं मिला रही हूँ रोज़ वाटर। आप दूध भी डाल सकते हैं, दही भी डाल सकते हैं। ये बहुत ही अमेजिंग आपको रिजल्ट देगा। अब इसे मिलाते टाइम आपको लगे कि ये ड्राई लग रहा है तो इसमें थोड़ा रोज़ वाटर और भी डाल दीजिए। कई बार हम बहुत सारे काम कर लेते हैं, हाथों पे भी ऐसे लगता है बहुत सारी डस्ट हो गई है या हम हाथों पे भी कैसे चमक लाएं, तो इस तरीके से हाथों पर इसे रब कीजिए। हल्का हाथों को गीला कर दीजिए या ऊपर से पानी के छींटे लगा दीजिए। इसी तरीके से चेहरे को, गर्दन, कोहनी को, पैरों पर कहीं भी आप इसे यूज़ करेंगे स्क्रब के तौर पर, आपको बेहद अच्छा लगेगा।
क्योंकि ये फील आने वाली बात है। आपको यूँ शायद समझ ना आए, जब आप इसे यूज़ करेंगे तो जब फील करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। और वैसे भी जिस चीज़ से मैं यूज़ कर रही हूँ वो बिल्कुल वेस्ट आप डस्टबिन में फेंक देते थे, उनका बहुत ही अच्छे सा अमेजिंग जो रिज़ल्ट देखेंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए, अब यहाँ पर मैंने बहुत अच्छे से रब कर लिया, ये ड्राई हो गया है और ये नीचे जो पूरा वो मिट्टी की तरह निकल रहा है ये स्क्रब, तो उसकी वजह से होता ये मैल तो हटती है हाथों की या किसी भी भाग की, लेकिन जो हल्के हल्के facial hair होते हैं, अगर आप फेस पर आए दिन इसको यूज़ करते रहेंगे तो वो भी धीरे धीरे जाते रहेंगे। अब आप इसे साफ़ पानी से धो लीजिए, आपको इतना अच्छा फील होगा, ऐसा लगेगा कि बहुत ही अच्छा, एक तो सॉफ्टनेस आती है और चमक आती है और बहुत ही अच्छा फील होता है। जो मैल होती है या जो कालापन लगता है वो सब ख़त्म हो जाता है। अब आप हल्का सा नारियल का तेल हाथों में लगाइए और बस देखिए अपने हाथों को, खुद आपको अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा फील होगा। कहीं आप जा रहे हैं तो आपको ऐसा लगेगा कि क्या क्या बात है। तो आप अक्सर मुझे कहते हो ना कि हाथों पर क्या करते हो, मैं इस तरीके से कोई ना कोई स्क्रबर को यूज़ करती रहती हूँ हर दूसरे तीसरे दिन, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं खुद तो यूज़ करती हूँ, मैं आपको भी सिखा रही हूँ कि आपको भी इस तरीके से चीज़ों को यूज़ करना चाहिए। तो वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस चैनल पर बच्चों अगर नए आए हैं सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल न जाएं।